हेलो नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। ये आप देख रहे हैं, इन्हें कहते हैं मरोड़ फली। इनकी जो फली होती है ये जैसे रस्सी बटी हुई होती है, बान होते हैं, इस तरह की ये होती है। और ये एक बेलदार जो बूटी होती है उसकी फली होती है। दवाई में इसकी फली और बीज इस्तेमाल करते हैं। और इसके जो बरसात का टाइम होता है, इसके पौधे पर सुर्ख सौख सुर्ख रंग के फूल लगते हैं। ये आप देख रहे हैं, पंसारी के यहाँ आसानी से मिल जाती है। इसका इंग्लिश में कहते हैं Indian screw tree, Indian screw tree. और इसका अरबी का नाम है गश्त बरगश्त, और बांग्ला में कहते हैं अंत मोड़ा, संस्कृत में कहते हैं मृग सिंगा। इसका जो मिजाज की बात करते हैं, मिजाज होता है इसका गर्म खुश्क पहले दर्जे में। और ये मुजिर है, जो इसके मुजिर असरात हैं वो बाह, कुव्वत बाह और दूध के लिए मुजिर असरात रखती है। इसका मुसले है हब्बे सनोवर, और बदल है इसका, इसकी जगह आप एलवे का इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका बदल है एलवा। और इसकी मिकदार खुराक होती है तीन से छः माशा। इसके इस्तेमाल के बारे में हम बात करते हैं। इसे ज़्यादातर Pet और आंतों की बीमारियों में इस्तेमाल करते हैं। ये जो गलीज़ बलगम है उसको दस्तों के ज़रिए, लेटरिन के ज़रिए बाहर निकालती है दस्त लगाकर। मुहल्लिल है, मुलत्तिफ़ है, वरम उतारती है, और ये कोलंज पेचिश को ठीक करती है। और इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। इसके आपको कुछ फ़ायदे मैं आपको बता देता हूँ। इसका बीज का पाउडर बनाकर, अंदर से बीज निकले इसका, उसका पाउडर बनाकर और अरंड के तेल में मिक्स कर कर, कैस्टर ऑयल में मिक्स कर कर, जिस किसी के कान में सर बहती है, कान में मवाद आती है, कान बहता है, उसके कान में डालने से ये ठीक हो जाता है कान बहना।
और किसी को पेचिश वगैरह लग रही है तो इसका सफ़ूफ बनाकर इस्तेमाल करा सकते हैं या कोई दूसरी अद्विया के साथ में भी इस्तेमाल करा सकते हैं। और ये वर्म को तहलील करता है और रिया को तहलील करता है, लताफ़त बख्शती है ये, और ये पेट का जिला करती है। ये आप देखिए इसकी पहचान, ये जिस तरह से रस्सी होती है इसी तरह से ये होती है और मूड़ी तुड़ी होती है, इसलिए इसको मरोड़ फली कहते हैं। मरोड़ फली मूड़ी तुड़ी होने की वजह से इसको मरोड़ फली कहते हैं। और ये बहुत सारी दवाइयों में इस्तेमाल की जाती है। बहुत से इसके गुण हैं, बहुत से फ़ायदे हैं। ये देखिए इसके जो बूटी होती है वो बेलदार होती है। जो हमारे नए व्यूवर्स हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़रूरतमंद तक भी वीडियो पहुँच जाए। इसकी जो है खुराक ज़्यादा नहीं लेनी चाहिए, वरना ये नुकसान भी देती है। ये आप देखिए बहुत अच्छी तरह से, ये यूनानी में इसका बहुत, यूनानी और आयुर्वेद में बहुत ही इसका कारगर रिज़ल्ट होता है, बहुत अपना फ़ायदा दिखाती है ये। इसका जो टेस्ट होता है, जो जायका होता है, ये कुछ तल्ख टाइप में होता है। और।